हे दोस्तों वेलकम है आपका हमारे YouTube channel trade for tomorrow में। जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए for free stock market technical analysis course के लिए। Lesson 34 three inside up candlestick pattern. Three inside up candlestick pattern एक ट्रिपल कैंडलस्टिक पैटर्न है। Three inside up candlestick pattern एक बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न है। Three inside up candlestick pattern में तीन कैंडल्स होती है। ये तीन कैंडल से मिलकर एक पैटर्न बनता है। इसकी first candle long bearish candle होनी चाहिए और इसकी second candle small bullish candle होनी चाहिए, जो फ़र्स्ट कैंडल की बॉडी के अंदर ही ओपन होकर क्लोज हो जाए और इसकी थर्ड कैंडल सेकंड कैंडल की बॉडी के सेंटर से स्टार्ट होकर दोनों के हाई तोड़ते हुए ऊपर जाकर क्लोज हो जाए और नीचे फ़र्स्ट कैंडल का लो ना तोड़े। तो हम इसे मानेंगे three inside up candlestick pattern. Three inside up candlestick pattern में वॉल्यूम का भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। Three inside up candlestick pattern में वॉल्यूम इंक्रीज होता हुआ दिखाई देना चाहिए, यानी कि फ़र्स्ट कैंडल में जो वॉल्यूम है सेकंड कैंडल में उससे ज़्यादा वॉल्यूम हो और थर्ड कैंडल में उससे ज़्यादा वॉल्यूम हो, यानी कि इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे। देखते हैं दोस्तों three inside up candlestick pattern किस तरीके से काम करता है। मार्केट में एक डाउन ट्रेंड चल रहा हो, चार्ट के बॉटम पर three inside up candlestick pattern generate होता है। जैसे ही ये जनरेट हो तो हमें उसकी नेक्स्ट कैंडल का वेट करना है कि वो three inside up candlestick pattern के ऊपर ही जनरेट होकर ऊपर ही क्लोजिंग दे। और सेकंड ये भी बात का ध्यान रखना है कि इसमें वॉल्यूम भी इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे। ये दोनों कंफर्मेशन मिलने के बाद हम इस ट्रेड में इंटर कर सकते हैं। जैसे हम इस ट्रेड में इंटर करते हैं, तुरंत हमें टू परसेंट का स्टॉप लॉस लगा देना है या three inside up candlestick pattern की फ़र्स्ट कैंडल के लो का स्टॉप लॉस लगा देना है। देखते हैं मार्केट में ये कैसे दिखाई देता है। मार्केट में एक डाउन ट्रेंड चल रहा है, चार्ट के बॉटम पर three inside up candlestick pattern बना है और उसकी next candle gap up open होकर वहीं क्लोज हो जाती है। तो ये हमारे लिए फ़र्स्ट बाइंग सिग्नल है कि हम इस ट्रेड में इंटर कर सकते हैं। सेकंड हम देखेंगे वॉल्यूम भी इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे तो हमारे लिए सेकंड कंफर्मेशन होगा इस ट्रेड में इंटर करने का। जैसे हम इस ट्रेड में इंटर कर लेते हैं, तुरंत हमें टू परसेंट का स्टॉप लॉस लगा देना है या three inside up candlestick pattern की फ़र्स्ट कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगा देना है और वेट करना है मार्केट में ऐसे सिग्नल का जो ट्रेंड चेंज कर रहा हो। जैसे ही कोई ऐसा सिग्नल दिखाई दे हमें, तुरंत हमें हमारा प्रॉफिट बुक कर लेना है। Notes point one, three inside up candlestick pattern में first two candle bullish harami candlestick pattern होनी चाहिए। Point two, third candle second candle के सेंटर से ओपन होकर लॉन्ग बुलिश कैंडल बननी चाहिए और बुलिश हरामी कैंडल स्टिक पैटर्न के ऊपर ही क्लोज हो जानी चाहिए। Point three, third candle second candle के लो को नहीं तोड़ना चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। जाने से पहले जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching this video. Stay learning, stay connected.